टीवी के सूपर हिट शो जमाई राजा से फेमस हुई एक्ट्रिस निया शर्मा जल्दी अपने डान्स से फैंस को दिवाना बनाने वाली हैं काफी स्टनिंग आउटफिस और यूनिक मेकप स्टाइल के लिए नाम कमा चुकी निया शर्मा जलक दिखलाजा सीजन 10 की कंटेस्टन बनी हैं हाली में एक्ट्रिस ने एक इंटर्व्यू में लाइफ, करियर, काम और जलक दिखलाजा शो से जुड़ने पर खुल कर बात की निया ने बताया कि आज के टाइम में मेहनत करना बहुत जरूरी है वरना कोई आपके साथ काम ही नहीं करना चाहेगा एक्ट्रिस ने एक टाइम से बात शीत में बताया कि कोई ट्रेंड डांसर नहीं है वो लेकिन इस शो में अपना बेस्ट देना चाहती है और ट्रॉफी जीत कर ही घर ले जाना चाहती है निया का कहना है कि आज भली लोग को उन्हें उनके मेक अप लोग्स और ड्रेसिंग सेंस के लिए जानते हैं लेकिन अब वो इसे आगे भी जानने लगेंगे इसलिए वो छलग दिखला जाके मंच पर काफी जादा मेहनत करना चाहती है विचाती हैं कि शो में वो एक नौन डांसर से एक बड़िया सी डांसर बन कर ही बाहर निकले निया ने अपने स्टेटमेंट को गलत तरीके से लिए जाने पर भी अपना व्यू पॉइंट दिया है और उने कहा कि लोगों ने मेरे स्टेटमेंट को गलत समझा है जब मैंने कहा काम नहीं है कभी-कभी ऐसे चीज़े होती है जो आप चाहते हैं लेकिन यह आपकी काम नहीं आती है यह चीज़े काम ही नहीं करती है कई सालों से मेक उप और फैशन्स क्लिए में लैम लाइट में हूँ लेकिन अच्छा काम मिलेगा तो मैं जरूर करूंगी इसलिए मैंने छलक चुना है क्योंकि इस तरह के शूल लोगों को बहुत ज़ादा इंपैक्ट डाते हैं वेल क्या कुछ कहना है आपका निया की इन सभी बातों पर हमें कमेंट करके जरूर बताएं बटिल देन लाइक, शेर इन सबस्क्राइब टू आर चैनल